जो घोटाले 1990 से 2005 में हुए हैं वह भविष्य में न बिहार चाहता है न बिहार की जनता चाहती है। पिता के बाद पुत्र पुनः घोटाला कर पाएगा, यह मौका उनके पुत्र को किसी हालत में बिहार की जनता नहीं देने जा रही।
देख रहे हैं nation news, मैं हूं आपके साथ खुशबू सांघवी। बिहार विधानसभा चुनाव होने में अब कुछ ही समय बाकी है। ऐसे में सत्ता पक्ष और विपक्ष एक दूसरे पर बयानबाजी करने से बाज नहीं आ रहा है। सभी दलों के बीच में आरोप प्रत्यारोप का जो दौर है वो जारी हो चुका है। इस बीच bjp के नेता sanjay jaiswal राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि बिहार की जनता अब लालू प्रसाद यादव की सरकार नहीं चाहती है। बिहार की जनता अब उस सरकार से थक चुकी है। 90 के दशक से अगर बात कर ले 2005 तक तो बिहार में जो अपराध था वो चरम पर था। अब जो बिहार है वो 15 साल से सुशासन की सरकार में है और अब बिहार की जनता नीतीश सरकार की ही सरकार को चाहती है। विशेष क्या कुछ कहा bjp के नेता sanjay jaiswal ने, आप खुद सुनिए।
जिन्होंने इतने दिनों तक काम करके और जेल में आराम कर रहे हैं और जेल से छूटने की भी कोई संभावना नहीं है, वह व्यक्ति जो लगातार 15 वर्षों से काम कर रहा है, आगे भी काम करेगा। बिहार 15 सालों से सुशासन में है और आगे भी रहेगा। जो घोटाले 1990 से 2005 में हुए हैं वह भविष्य में न बिहार चाहता है न बिहार की जनता चाहती है। इसीलिए नीतीश कुमार जी ही कार्य करेंगे और जो वह सपना देख रहे हैं कि पिता के बाद पुत्र पुनः घोटाला कर पाएगा, यह मौका उनके पुत्र को किसी हालत में बिहार की जनता नहीं देने जा रही।
तो आपने सुना bjp के नेता sanjay jaiswal ने मुख्यमंत्री पर आरोप लगाया है कि बिहार में जो 90 के दशक में अगर बात कर ले तो जो अपराध का जो ग्राफ था वो चरम पर था। तो अब ऐसे में बिहार की जनता अब सुशासन की ही सरकार चाहती है। तो ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए nation news के साथ। नमस्कार।